नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों BREAKING NEWS, बहुत बड़ी खबर, उत्तर प्रदेश हाईकोर्ट ने परीक्षा स्थगित कर दी। यूपी में यूपी टेट परीक्षा को छोड़कर सभी परीक्षाएँ कोरोना की भेंट चढ़ी। जिन परीक्षाओं से नौकरी मिलनी वह परीक्षाएँ स्थगित और रद्द कर दी गई। उस भर्ती में कोरोना का बहुत बड़ा असर देखने को मिल रहा है। और जिन परीक्षाओं से नौकरी नहीं मिलना, बस सर्टिफिकेट आजीवन लेकर घूमना, उस परि वह परीक्षाएँ कराई जा रही हैं, उस परीक्षा में जो है कोरोना का कोई असर नहीं। तो दोस्तों वन बाय वन में सभी अपडेट क्लियर कर रहा हूं। मैं आपको हाई कोर्ट की तरफ से जो नोटिस जारी हुई है वह मैं आप लोग को दिखाने जा रहा हूं। सबसे पहले दोस्तों वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों बात करते हैं इस वीडियो में दोस्तों कौन कौन सी भर्ती परीक्षाएं जो है स्थगित हो गई हैं, किस डेट की हुई हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। यह देखिए दोस्तों, नोटिस जारी हुई है हाई कोर्ट की तरफ से, यह नोटिस जारी हुई है 18 जनवरी। इसमें आप लोग को साफ-साफ नहीं दिख रहा होगा, मैं आप लोग को दिखा रहा हूं इसमें क्या-क्या लिखा गया है। यह देखिए दोस्तों, जो अभी दिख नहीं रहा था आप लोग को वो हमें दिखा रहा हूं। High court of judiciary at Allahabad, साफ-साफ इसमें दिया गया है 18 जनवरी 2022। ये देखिए डेट भी देख सकते हैं, इसमें दिया गया है, साफ-साफ दिया गया है। सब्जेक्ट में postponement of the main written exam of direct requirement and limited departmental competitive exam of Uttar Pradesh higher judicial service 2020। दोस्तों यह लिखा गया है इसमें सब्जेक्ट में। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है कि इन व्यू ऑफ, इसमें दिया गया कौन कौन सी किस किस तारीख की जो है परीक्षाएं जो है स्थगित कर दी गई हैं। इसमें दिया earlier schedule to be held eleventh twelfth and third, मतलब 11 12 और 13 फरवरी 2022 में जो परीक्षाएं होनी है वह स्थगित कर दी गई हैं। अब यह एग्जाम जो है बाद में होगा दोस्तों, यह हाई कोर्ट की तरफ से यह नोटिस है, आप लोग देख सकते हैं। और इसके साथ में मैं आप लोग को बता रहा हूं दोस्तों, सभी परीक्षाएँ रद्द कर दी गई हैं, स्थगित कर दी गई हैं, लेकिन यूपी टेट सरकार के मन में पता नहीं क्या है कि यह कौन सा अमृत पिलाकर जो है यूपी टेट वाले अभ्यर्थियों को कौन सा अमृत पिलाएँगे कि इनको कोरोना नहीं होगा और इनकी परीक्षाएँ कराएँगे। जबकि यूपी टेट की परीक्षा से कोई मतलब नहीं है, बस केवल क्या है कि एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है, इससे नौकरी नहीं मिलना है। ये टेट देने के बाद फिर सुपर टेट की जब भर्ती आएगी तभी कहीं अभ्यर्थियों को नौकरी मिलेगी। जब परीक्षा क्वालिफाई करेंगे तभी उन लोग को नौकरी मिलेगी। और जिस नौकरी से इन लोगों को जो है, जिस परीक्षा से नौकरी मिलनी है, परमानेंट जॉब मिलना है, वह सब परीक्षाएँ स्थगित कर दी जा रही हैं। उन सब परीक्षाओं में कोरोना का बहुत बड़ा असर देखा जा रहा है। उन अभ्यर्थियों को कोरोना हो जाएगा अगर वह परीक्षाएँ कराई जाएंगी। सरकार की मंशा देखिए दोस्तों, यूपी टेट कराने के मूड में एकदम है, तैयारी जोर शोर से चल रही है। सभी अधिकारियों से कह भी दिया गया है कि एकदम पारदर्शिता की तरह जो है परीक्षाएं होनी चाहिए, जबकि अभी सुपर टेट का कोई मतलब नहीं है। अभी आप लोगों ने कल देखा ही होगा कि यूपी ट्रिपल एससी की दो परीक्षाएं, यूपी ट्रिपल एससी की दो भर्ती परीक्षाएं मुख्य परीक्षा जो है स्थगित कर दी गई हैं। महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता एएनएम महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता 9212 पद जो है आप लोगों ने देखा ही है, वह भी परीक्षा रद्द कर दी गई जो 6 फरवरी को थी, और एक परीक्षा जो है 31 जनवरी को थी, वह भी परीक्षाएं रद्द कर दी गई हैं। बताइए दोस्तों, जिस परीक्षा से नौकरी मिलना चाहिए अभ्यर्थियों को, वो भर्ती परीक्षाएं स्थगित और रद्द कर दी जा रही हैं, और जिनसे नौकरी नहीं मिलना है, बस एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है, उसको लेकर आजीवन घूमे, उस उसकी परीक्षाएं कराई जा रही हैं। इनको अमृत पिलाकर जो है परीक्षा दिलाया जाएगा। यूपी टेट के जितने अभ्यर्थी रहेंगे कि अमृत पिला दिया जाए, इनको कोरोना ना हो। देखिए किस हिसाब से सरकार क्या मंशा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। यह 18 जनवरी को जनवरी को एक नोटिस जारी किया गया हाई कोर्ट की तरफ से, वह मैं आप लोग को दिखा रहा हूं दोस्तों। अब बताइए किस हिसाब से अभ्यर्थियों का भविष्य उज्जवल होगा। ऐसे ही जो है अगर भर्ती मुख्य भर्ती परीक्षाएं रद्द होती रहेंगी, स्थगित होती रहेंगी, तो अभ्यर्थी के मन में क्या-क्या सवाल उठेंगे। तो दोस्तों आप लोग समझ ही सकते हैं, इतना तो समझदार है ही कि जिस हिसाब से अभ्यर्थी और जनता के साथ यह अन्याय हो रहा है, ऐसा जो है ज़रूर आप लोग जो है इस पर विचार करिएगा और इसी हिसाब से आने वाले समय में आप भी जो है इसका हिसाब दीजिएगा। मैं आप लोग को अपने वीडियो के माध्यम से भड़का नहीं रहा हूं, आपके साथ जो हो रहा है उसी हिसाब से आप भी अपना वसूल जरूर करिएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। जैसे ही अगले अपडेट कोई निकल कर आती है, मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक जरूर पहुंचूंगा। जो भी न्यूज रहेगी मेरे द्वारा दोस्तों रियल और ऑथेंटिक न्यूज रहती है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए इस तरह का वीडियो पाने के लिए दोस्तों, और शेयर जरूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। एक लाइक जरूर बनता है दोस्तों, जरूर करिएगा। धन्यवाद।